गुड मॉर्निंग बेटा। अब पता नहीं गुड इवनिंग है, गुड मॉर्निंग है, जो भी है, आप मेरी फीलिंग समझ सकते हैं मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। अगले जो मैंने डिस्कस किया था, अगले लेक्चर पे, अगले टॉपिक पे आ गए हैं हम लोग। क्या कह रहा है अगला टॉपिक? अब उसको छोड़ा है पिछली कहानी। अब कह रहे हैं कि Galvenometer जो है उसको हम यूज कर सकते हैं as a ammeter and as a voltmeter, यानी कि कन्वर्ट किया जा सकता है एक Galvenometer को दो अलग-अलग डिवाइसेस में। उनमें से एक डिवाइस है जो एमीटर है। एमीटर का मतलब, Ameter का मतलब क्या है? जो करंट को मेजर करे, डिटेक्ट ना करे, जो मुझे करंट की वैल्यू एग्जैक्टली बताए कितनी है। और वोल्ट मीटर क्या है? जो वोल्टेज मेजर करे। तो पहली दो बातें हमने सुनी कि क्या कर सकते हैं, Galvenometer को कन्वर्ट कर सकते हैं एमीटर में और वोल्ट मीटर में। तो पहला आज हम डिस्कस करेंगे आज के लेक्चर में कि कैसे इसको एमीटर में कन्वर्ट करते हैं। फिर से मैं बोलूंगा, बहुत सीरियस टॉपिक है, कम समझ में आता है, याद सबको होता है। I hope पिछला वाला आपके समझ में आ गया था क्या कहानी हो रही थी, लगभग वैसी ही कहानी है, बहुत केयरफुली। तो एमीटर पहले तो आपको बताना पड़ेगा what is ammeter. Ammeter is a device which is used to measure the current, measure करने के काम आती है। क्लियर? मैं लिखूंगा नहीं, used to measure the current. और Galvenometer किस काम आता था? डिटेक्ट करने के काम। डिटेक्ट करने में और मेजर करने में फर्क है। क्लियर? अब ये कहानी शुरू करने से पहले मैं दो तीन वर्ड्स ऐसे बताऊंगा जो आपको सुनने पड़ेंगे, जरूरी है। फॉर एग्जाम्पल, कोई भी Galvenometer है, मान लीजिए ये एक Galvenometer है, बहुत बदसूरत सा, ठीक है, ये Galvenometer है, यहां पर इसकी निडल लगी हुई है, ये रही इसकी निडल, ये रही जीरो की मार्किंग और ये कुछ डिवीजन्स हैं, ठीक है, एक दो तीन चार पांच, दो तीन चार पांच, सुन लिया आपने, ठीक है, ये जीरो की मार्किंग है। तो जब मैं इसको Galvenometer बोल रहा हूं कि ये Galvenometer है, तो अच्छा एक बात देखना, निडल डिफ्लेक्ट की तो एक, अगर यहां तक निडल पहुंच गई है तो एक डिवीजन का डिफ्लेक्शन, दो का, तीन का, चार का, पांच का। जब निडल यहां पहुंच गई है, यानी कि पांच पूरे डिवीजन हो गए हैं, एक दो तीन चार पांच डिवीजन का डिफ्लेक्शन हो गया है, तो इस डिफ्लेक्शन को एक नाम देते हैं। सुनना मेरी बात, बहुत ध्यान से सुनना। जब Galvenometer की निडल जितने उसमें मैक्सिमम डिवीजन हैं उतने उसने कवर कर लिए, तो इस डिफ्लेक्शन को नाम बोलते हैं फुल स्केल डिफ्लेक्शन।
सुना आपने क्या बोला मैंने? Full scale deflection. अच्छा, कोई आपसे इसमें पूछ दे कि इस Galvenometer में कितने डिवीजन हैं, इस Galvenometer में कितने डिवीजन हैं, तो आप क्या जवाब देंगे? 5 जवाब देंगे या 10 जवाब देंगे? 1 2 3 4 5 या फिर 1 2 3 4 5 5 मिला के 10। मुझे इतना बता दीजिए कितने डिवीजन हैं। कुछ लोग कह रहे होंगे 10 हैं, कुछ लोग कह रहे होंगे 5 हैं। तो मैं बता दूं 5 वाले सही हैं। मेरी बात सुनना, ये जीरो मार्क है तो जीरो मार्क के एक तरफ कितने हैं? क्या मैक्सिमम 5 ही तो हैं एक तरफ, दूसरी तरफ देखेंगे तो 5 है। क्या ये कभी 10 इकट्ठा डिवीजन डिफ्लेक्ट कर सकती है? अगर निडल यहां से होती स्टार्ट, ये जीरो होता तब मैं बोलता 10 डिफ्लेक्शन, 10 डिवीजन है इसमें टोटल। लेकिन निडल कहां से स्टार्ट हो रही है? जीरो मार्क से स्टार्ट हो रही है, तो जीरो के बाद आइदर साइड कितने हैं? 5 ही हैं। तो मैक्सिमम डिफ्लेक्शन कितने का हो सकता है, कितने डिवीजन्स का हो सकता है? 5 डिवीजन्स का हो सकता है। पहली बात तो हमने ये सुन ली। तो जब भी कोई बोलेगा, अच्छा मैं क्या बताने जा रहा था, मैंने क्या सेंटेंस बोला कि जब निडल मैक्सिमम डिवीजन्स तक पहुंच जाती है तो उसको क्या बोलते हैं? Full scale deflection. Sentence सुना, एक एक बात सुनते रहना, कभी इतना मैं जोर देके नहीं कहता हूं कि सुनना, क्योंकि उस समय इतनी जरूरी चीजें नहीं होती हैं, आज बहुत जरूरी है। फुल स्केल डिफ्लेक्शन, और इतना डिफ्लेक्ट करने के लिए कुछ करंट लगी होगी, इसको यहां से यहां तक डिफ्लेक्ट करने के लिए क्या लगी होगी? कुछ करंट लगी होगी। उस करंट को मैं बोलता हूं फुल स्केल डिफ्लेक्शन करंट। क्या बोलता हूं? Full scale deflection current. दो वर्ड समझ में आए? किसी Galvenometer की निडल को पूरा डिफ्लेक्ट होने में जितने डिवीजन लगते हैं, जब डिफ्लेक्ट हो जाती है फुल स्केल तक, फुल स्केल समझ जितने मैक्सिमम उसमें है, तो उसको क्या बोलते हैं? फुल स्केल डिफ्लेक्शन हो गया। और उस डिफ्लेक्शन के लिए जो करंट रिक्वायर्ड होती है उसको क्या बोलते हैं? Full scale deflection current. अब एक बात बताना, अगर कोई निडल कभी करंट दी हमने इसको और इस लास्ट वाले मार्क से ज्यादा निकल गई, मान लो निडल यहां तक पहुंच गई, तो क्या आप अब मेजर कर सकते हैं कि कितनी करंट है? क्या आप अब मेजर कर सकते हैं कितनी करंट है? नहीं कर सकते, क्योंकि आपकी मार्किंग तो कहां तक हो रखी, मान लो ये 1 है, 2 है, 3 है, 4 है, 5 है, 5 तक ही तो मार्किंग है। अब मार्किंग से आगे निडल चलेगी तो आप क्या तुक्का मारोगे? तुक्का वाले ही मार दोगे, 6 हो गई, 7 हो गई, अरे वो तो 6 पे भी यहीं रुकेगी, 7 हो गई तो मीटर तोड़ के नीचे थोड़ा ना आ जाएगी, 7 पे भी यहीं रुकेगी, 10 पे भी यहीं रुकेगी। आप प्रिडिक्ट नहीं कर सकते 5 के बाद, यानी कि मैक्सिमम लिमिट इसकी क्या हो गई है? 5 हो गई है। अगर मैं इसको एमीटर मतलब कुछ भी करंट की बात करूं तो एम्पियर में अगर बोलूं तो ये 5 एम्पियर तक की करंट को मैक्सिमम मेजर कर सकता है, क्योंकि कांटे की लिमिट ही कहां तक है? 5 तक है। 5 के आगे तो ये कुछ तुक्का मार दो आप, 6 7 8 जितना मारना चाहो, जो आपका मन करे। तो पहले 2-3 टर्म सुने, सुन लिए कि नहीं सुन लिए? दो टर्म याद हो जाने चाहिए। फुल स्केल डिफ्लेक्शन क्या होता है, फुल स्केल डिफ्लेक्शन करंट क्या होती है, दोनों टर्म याद हो गए। नाम लिख लीजिएगा, अपने दिमाग में डायग्राम बना लीजिएगा, चाहे कॉपी बना लीजिएगा, मुझे कोई ऐतराज नहीं है, लेकिन पता सबको होना चाहिए। अब आगे थोड़ा सा हो सकता है बड़ा लेक्चर हो। अब सुनिए, अगर मुझे एमीटर बनाना है, करंट मेजर करनी है, करंट मेजर करने की डिवाइस हमेशा कहाँ लगती है? सीरीज में लगती है। हमेशा कहाँ लगती है? सीरीज में लगती है। तो मैंने क्या बोला, क्या बोला कि ये एक रजिस्टर है, कोई भी एक रजिस्टर है, मान लीजिए आर है। मुझे इससे या इस रजिस्टर में करंट मेजर करनी, किसी सर्किट का पार्ट होगा, ऐसा इकलौता रजिस्टर तो करंट कहां से आएगी, यानी कि किसी बड़े से सर्किट का एक पार्ट है और मुझे इस ब्रांच में करंट मेजर करनी है, यानी एमीटर लगाना है। तो मैं क्या करने जा रहा हूं, Galvenometer का अमीटर बनाने जा रहा हूं। क्या करने जा रहा हूं, Galvenometer का एमीटर बनाने जा रहा हूं। तो मैंने इसके साथ क्या लगा दिया, एक Galvenometer अटैच कर दिया। लीजिए भाई, एक Galvenometer अटैच हो गया, सीरीज में अटैच कर दिया। तो जो करंट इसमें होगी वही इसमें होगी, जो करंट इस रजिस्टर में होगी वही इसमें होगी, क्योंकि दोनों किसमें लग गए हैं, सीरीज में। साथ ही मैंने एक बात बोल दी कि इस Galvenometer में जो कॉइल है, इस Galvenometer में जो कॉइल है उसकी रेजिस्टेंस कितनी है, जी है। जी अच्छा लग रहा है, Galvenometer की रेजिस्टेंस जी। आर क्या था फिर, आर क्या था, जिस सर्किट की रेजिस्टेंस मेजर करनी है उसकी रेजिस्टेंस। चलिए अब मेरी बात सुनिए, मैं क्या करने जा रहा हूं, कन्वर्ट करने जा रहा हूं Galvenometer को अमीटर में। तो दो तीन बातें जरूरी हैं। क्या हर इंस्ट्रूमेंट की एक लिमिट होती है कि कितना वो मेजर कर सकता है? फॉर एग्जाम्पल मैं आपके सामने अगर एक स्केल दे दूंगा आपको, दस पंद्रह सेंटीमीटर कितनी होती है वो, तो आप उसकी एक लिमिट है, वो एक बार में कितना मेजर कर सकती है, पंद्रह सेंटीमीटर, फिफ्टीन सेंटीमीटर मेजर कर सकती है, यही होती है शायद उसकी, होती है ना मैक्सिमम लिमिट। ऐसे तीस सेंटीमीटर वाला भी एक आता है बड़ा वाला, उसको फुटा बोलते हैं। तो क्या बोला, अगर मैं एक एमीटर डिजाइन करने जा रहा हूं तो उस एमीटर की भी कुछ मैक्सिमम लिमिट होगी कि ये वाला एमीटर सिर्फ दस एम्पियर तक मेजर करेगा। फिर मैंने एक और दूसरा एमीटर बनाया, वो कह दिया ये बीस एम्पियर तक मेजर करेगा, यानी कि there must be a limit of the instrument. और उस लिमिट को ही मैं डिफाइन करने जा रहा हूं। क्या बोल रहा हूं, डिजाइन कर रहा हूं, क्या कर रहा हूं, अरे लिखा तो है ऊपर कन्वर्टिंग, क्या कर रहे हैं, कन्वर्जन कर रहे हैं। तो let the range of ammeter to be designed क्या गड़बड़ हो गई इसमें, to be designed is 0 to I। उसकी रेंज कितनी है, 0 टू आई, यानी कि मिनिमम तो 0 है और मैक्सिमम कितनी करंट मेजर कर रहा है, आई मेजर कर रहा है। सुन ली है बात, क्या मेजर कर रहा है, आई करंट मेजर कर रहा है। तो मैं बोलूंगा मैक्सिमम करंट कितनी मेजर कर सकता है, आई। एक बात हो गई, पहली बात। दूसरी बात, जो मेरा Galvenometer है उसकी निडल जो फुल स्केल डिफ्लेक्शन शो करती है वो एक कोई छोटी सी करंट होगी, क्योंकि Galvenometer बहुत जल्दी डिफ्लेक्ट करता है। तो full scale deflection current for the galvanometer, for the galvanometer भी कुछ गिवन है, तो मैं मान लेता हूं let the full scale deflection current for the galvanometer, क्या ऐसे लिख दें, फॉर द Galvenometer चलेगा, is I G, I subscript में जी। ये जो करंट है ये कौन सी करंट है, फुल स्केल डिफ्लेक्शन करंट, यानी कि Galvenometer जो हमारा था उसको फुल स्केल डिफ्लेक्ट करने के लिए इतनी करंट चाहिए। ये जनरली कुछ मिली एम्पियर में रहती है, जनरली बता रहा हूं, कम भी हो सकती है, थोड़ी बहुत 19-20 इधर उधर हो सकती है, जनरली मिली एम्पियर में रहती है, 1 मिली एम्पियर, 10 मिली एम्पियर ऐसे होती है। ये हो गई फुल स्केल डिफ्लेक्शन करंट। अब सुनते हैं, हम सर्किट बनाएंगे मैक्सिमम करंट के लिए, यानी कि डिजाइन किसके लिए करा जाएगा, मैक्सिमम करंट मेजर कर पाए, और अगर मैक्सिमम वाली मेजर कर लेगा तो उससे पीछे वाली तो कर ही लेगा। सुन लिया, तो मैं अभी एमीटर बनाऊंगा तो किसको ध्यान में रख के बनाऊंगा कि ये मैक्सिमम करंट मेजर करे। मान लिया कि जो मैक्सिमम करंट है मेरी वो कितनी है, आई मैंने मानी थी अभी लिखी थी, तो मैंने मान लिया कि ये सर्किट मैं बनाई किसके लिए रहा हूं, मैक्सिमम के लिए बना रहा हूं, तो मैक्सिमम करंट मान लिया इसमें आ रही है। अब दो परेशानियां होंगी, कितनी परेशानियां होंगी, दो परेशानियां होंगी, सुनना बहुत ध्यान से, दोनों ही समझ में आनी चाहिए। जैसे ही एक आई करंट इसमें, ये तो बहुत ज़्यादा करंट है, हमारा Galvenometer में तो कितनी डिफ्लेक्शन करंट देता है, बहुत छोटी सी कुछ मिली एम्पियर, और मान लिया ये 10 एम्पियर की करंट की बात कर रहे हैं, एमीटर बनता है तो कम से कम 10 एम्पियर तो मेजर करेगा, 5 करेगा, 2 करेगा, 3 करेगा, लेकिन एम्पियर में तो करेगा। तो क्या बोला कि ये करंट इतनी ज़्यादा है कि इस Galvenometer को तहस नहस कर देगी, यानी कि इसकी स्प्रिंग तोड़ देगी। तो पहली कहानी तो यहीं से समझ में आ गई कि इसकी स्प्रिंग टूट जाएगी, तो अब ये काम नहीं करेगा। तो जब मैंने बोला था स्प्रिंग को टूटने से बचाना है तो एक काम करते थे, क्या करते थे, एक शंट लगाते थे। क्या करते थे, एक शंट लगाते थे।
तो मैंने क्या किया, इस Galvenometer के साथ पैरेलल में एक Shunt, पैरेलल में क्या है, एक Shunt लगा दी। क्या लगा दी? एक Shunt लगा दी। अब यहीं पे कहानी बदलती है। इस Shunt की रेजिस्टेंस मैंने मानी कितनी है, एस है। तो अब डिजाइनिंग का मतलब यह है कि इस Shunt की वैल्यू इस तरीके से सेलेक्ट की जाए, किस तरीके से, इस तरीके से सेलेक्ट की जाए कि जो Galvenometer में करंट जाए, दो जगह डिवीजन होगा करंट का, कुछ करंट इधर आएगी कुछ करंट इधर जाएगी, दो जगह ही बता चुका हूं पिछले लेक्चर में खूब ढंग से। मेजॉरिटी ऑफ करंट कहां जाएगी? Shunt में। मिनिमम करंट कहां जाएगी? मिनिमम का मतलब मेरा क्या है, कम करंट कहां जाएगी? Galvenometer में। तो मैं क्या कह रहा हूं, Shunt की ऐसी वैल्यू सेलेक्ट करिए कि जो Galvenometer में करंट जाए वो कितनी जाए, फुल स्केल डिफ्लेक्शन के बराबर। कितनी जाए? फुल स्केल डिफ्लेक्शन के बराबर करंट जाए। अगर ऐसा हुआ तो करंट मेरी यहां मैक्सिमम थी और निडल भी कहां पहुंच गई, मैक्सिमम पे पहुंच गई, यानी कि उसने बराबर मेजर करके दे दिया मुझे, बराबर मेजर करके दे दिया। तो फुल स्केल डिफ्लेक्शन करंट कितनी मानते हैं अपन, आई जी। तो इसमें कितनी जाएगी, आई माइनस आई जी। ये कहां से आ गई, कौन सा लॉ लगा दिया, कमेंट करके बताइए कौन सा लॉ लगाया कि आई माइनस आई जी आ गई। कोई लॉ लग गया इसमें थर्ड चैप्टर से उठ के, एक आधे बच्चों को याद नहीं होगा। सेंटेंस सुना, हम Shunt की वो वैल्यू लेते हैं जिससे Galvenometer में जाने वाली करंट फुल स्केल डिफ्लेक्शन हो। अगर ऐसा होगा तो आईजी करंट मान लिया इसमें चली गई, तो बची कितनी, आई माइनस आई जी। तो अब टास्क क्या बचता है हम लोगों के लिए, हम लोगों के लिए टास्क बचता है इस Shunt की वैल्यू निकालना। क्या करना, इस Shunt की वैल्यू निकालना। चलिए, तो आपको क्या ये दिख रहा है कि Galvenometer और ये दोनों पैरेलल में है, तो मैं बोल सकता हूं G and S are in parallel, parallel दोनों पैरेलल में है। तो पैरेलल में है तो क्या मैं ये बोल सकता हूं कि दोनों के पोटेंशियल सेम होंगे? अरे पैरेलल में क्या सेम होता है, पोटेंशियल सेम होता है। तो मैं बोल सकता हूं potential across galvanometer must be equals to potential across shunt. Golden formula बनेगा, गोल्डन इक्वेशन बनेगी। इस Galvenometer के अक्रॉस पोटेंशियल कितना है, आई इंटू आर। पोटेंशियल क्या होता है, आई इंटू आर। करंट कितनी है, आई जी। रेजिस्टेंस कितनी है Galvenometer की, जी इज इक्वल्स टू, ये जी समझ गए क्या था, जी थी इस Galvenometer की कॉइल की रेजिस्टेंस इज इक्वल्स टू इस Shunt के अक्रॉस कितना वोल्टेज है, कितना पोटेंशियल है। आप बोलेंगे सर आई इंटू आर यहां भी लगाएंगे, यानी कि I minus I G into S. ये बन गई है गोल्डन इक्वेशन। इससे ज़्यादा अब कुछ भी पूछ सकते हैं, वो कुछ भी पूछा जा सकता है आपसे। कितने टर्म लिखे हैं? एक, दो, तीन और चार टर्म है इसमें। कितने टर्म हैं? चार हैं। तीन आपको दे दिए जाएंगे, एक पूछ लिया जाएगा। तीन दे दिए जाएंगे, एक पूछ लिया जाएगा। अब मैं यहां पर वो नौटंकी नहीं करने वाला कि मैं एस की वैल्यू निकाल के एक फॉर्मूला बनाऊं, एक फॉर्मूला जी के लिए बनाऊं, एक आई के लिए, एक आई जी के लिए। इतनी नौटंकी नहीं कर पाएंगे, ना ही मैं आपको रेकमेंड करूंगा इतनी नौटंकी करिए आप। ये इक्वेशन गोल्डन है, जो मर्जी वैल्यू रखिए, तीन दी जाएंगी, तीन रख लीजिए, चौथी निकल आएगी। सुन पाई है बात? कई बार, कई बार ऐसा सुनना, बहुत ध्यान से सुनना, कई बार तीन वैल्यू डायरेक्ट नहीं दी जाती, तीसरी छुपा के दी जाती है। कौन सी तीसरी वैल्यू? आईजी की वैल्यू छुपा के दी जाती है, छुपा के देते हैं। होती क्वेश्चन में है, गिवन तो होगी ही होगी, बिना उसके निकलेगा नहीं, लेकिन कई बार वो वैल्यू इतनी हिडन फॉर्म में होती है। मैं कुछ क्वेश्चंस आपको एग्जांपल की फॉर्म में करवाऊंगा या फिर असाइनमेंट में दूंगा, इतनी हिडन फॉर्म में होती है कि आपको ढूंढना मुश्किल हो जाता है। और कुछ बच्चे इतने होशियार हो जाते हैं पढ़ के कि उनको एक बार में दिख जाती है। ये था छोटा सा Galvenometer का कन्वर्जन इनटू एमीटर। अब मेरी बात सुनना, एक प्रॉब्लम और थी, वो मैंने आपको बताई नहीं, छुपा ली है अभी तक। एक ही प्रॉब्लम बताई मैंने कि Galvenometer को सीरीज में लगाया, अमीटर की तरह काम करवाना चाह रहे थे, तो क्या होता है, इसकी कॉइल खराब हो रही थी, कॉइल खराब हो रही थी तो मैंने इसके साथ पैरेलल में एक शंट लगा दी। There is one more reason of using shunt, एक और रीजन है जिसकी वजह से मैंने शंट को यूज किया है, वो रीजन भी बहुत कमाल का है, लेकिन उसके लिए बहुत हाई क्वालिटी का बच्चा चाहिए समझने के लिए। मैं एक बार बताऊंगा जरूर, बाकी आप समझिएगा। सुनना मेरी बात, क्या इतना अब, अब क्वेश्चन में लिखेंगे कैसे? क्वेश्चन आता है कैसे कन्वर्ट करेंगे आप Galvenometer को अमीटर में, आपका एक आंसर होगा by connecting a shunt, by connecting a shunt with galvanometer, ठीक। या फिर कुछ बच्चे ऐसे भी लिख सकते हैं कि by connecting a very small resistance in parallel with galvanometer. दोनों ही एक ही बात है, लेकिन शंट लिख देंगे तो बड़ा सुंदर लगेगा, एग्जामिनर को बहुत अच्छा लगेगा, ठीक है। ये इक्वेशन याद होनी ही चाहिए, इसमें याद करने में है ही क्या, मुझे समझ में नहीं आता, कुछ याद बच्चे घबराते बहुत हैं। ये तो दिमाग में इतना सर्किट क्या छप गया है आपके। Galvenometer में करंट कितनी जाएगी, फुल स्केल डिफ्लेक्शन करंट, इधर कितनी आएगी, आई माइनस आई जी। तो क्या करना है, पोटेंशियल लिखना है I G into G equals to I minus I G into S, खत्म हो गई कहानी, बहुत सिंपल है। अब हटा दूं इसको क्या, एक क्वेश्चन और कर लेते हैं, तब दूसरा रीजन बताता हूं, क्योंकि दूसरा रीजन बताऊंगा लास्ट में। चलिए एक क्वेश्चन और करते हैं, एक क्वेश्चन समझ में आ जाएगा। डिजाइन एन एमीटर, क्या डिजाइन करना है? An ammeter of range 0 to 10 ampere, 0 to 10 ampere using a galvanometer. ये आपका एक्सपेरिमेंट भी हुआ करता है ट्वेल्थ क्लास में, Conversion of Galvenometer एक एक्सपेरिमेंट भी होता है, करना पड़ता है हम लोगों को। Using a galvanometer of coil resistance, तो इस तरीके से सीखो कि दिमाग में छपता चले, एकदम छपता चले। क्या बोला? Using a galvanometer of coil resistance 10 ohm, 10 ohm थोड़ा ज़्यादा कम हो गया, मान लीजिए 20 ohm. Using a galvanometer of coil resistance 20 ohm, the full scale deflection current. जैसे ही मैं ये नाम लिख रहा हूं तो आपके दिमाग में क्या आ रहा है, किससे डिनोट करते हैं इसको, किससे डिनोट करते हैं? आई जी से। The full scale deflection current for the galvanometer, ऐसे लिखते हैं, for the galvanometer is 20 milli ampere, 20 milli ampere. Clear इतनी बात? अब डिजाइन करने को कह रहे हैं कि एक एमीटर बनाइए जिसकी मैक्सिमम करंट कितनी है। आपकी नजर सिर्फ किस पे जानी चाहिए, मैक्सिमम करंट कितनी है, 10 एम्पियर है। तो मैक्सिमम करंट पता है, यानी कि किसकी वैल्यू, इस टर्म को लिखना बहुत जरूरी है। मैक्सिमम करंट को किससे डिनोट करते हैं, आई से। पीछे देखा होगा तो अभी मानी थी मैक्सिमम रेंज कितनी थी, या रेंज कितनी, जीरो टू आई, तो मैक्सिमम करंट कितनी है, आई। तो मुझे क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो दिया है मैं पहले छाप लूंगा। मुझे पहला टर्म मिला कि मैक्सिमम करंट कितनी दी गई है, 10 एम्पियर, मैंने इसको आई से डिनोट करना है। अब ये आपको करना ही पड़ेगा, अब मैं कुछ नहीं कर सकता इसमें। इसके बाद मुझे क्या बोला गया है, पढ़ते जाइए, Galvanometer of coil resistance 20 ohm. अब ये किसकी वैल्यू है, क्या ये पता चला किसकी वैल्यू है? कॉइल की रेजिस्टेंस। सीधा सीधा वो कॉइल रेजिस्टेंस ना बोलते, सीधा बोलते Galvenometer ऑफ रेजिस्टेंस, तब भी बात वही थी। ये वैल्यू है Galvenometer की रेजिस्टेंस की, which is denoted by G, और कितनी है, ट्वेंटी ओम। कितनी है? ट्वेंटी ओम। फिर कह रहे हैं the full scale deflection current, full scale deflection current यानी कि आई जी की वैल्यू कितनी दी गई है? Twenty milli ampere, twenty milli ampere मतलब ten to power minus three चिपकाएंगे इसके साथ, तो एक दो तीन यानी कि जीरो पॉइंट जीरो टू एम्पियर दिख गई। पूछा क्या गया है? अब ये तो लिखा ही नहीं, पूछा क्या है, कहीं लिखा है क्या कि क्या बताना है? आप बोले सर बोले थे तीन देंगे चौथी पूछ लेंगे, क्या चौथा पूछ लेंगे हमसे ये? अरे वो कह तो रहे हैं कि डिजाइन एन अमीटर, डिजाइन करिए। डिजाइन करने का मतलब क्या है? डिजाइन करने का मतलब है कैसे बनाएंगे। आप कहेंगे सर हम तो शंट लगा के बनाएंगे, तो उस शंट की वैल्यू तो पूछ रहे हैं वो। क्या करना है, डिजाइन कैसे, आप दिमाग को सोचिए ना, डिजाइन कैसे करते हैं? डिजाइन करते हैं शंट लगा के, तो करवा रहा है डिजाइन, तो कहिए हम शंट लगा के डिजाइन करेंगे, तो शंट की वैल्यू हमसे पूछ रहा है वो। आपको क्या इक्वेशन याद है? दिमाग में छप जानी चाहिए। क्या था? Galvenometer में करंट इनटू उसकी रेजिस्टेंस। Galvenometer में करंट कितनी? आईजी, इनटू उसकी रेजिस्टेंस कितनी? जी, इज इक्वल्स टू, अब दूसरे में करंट कितनी पहुंचेगी शंट में? I minus I G into S. क्या इस इक्वेशन में वैल्यू रख के एस की वैल्यू निकल आएगी आपसे? सुन ली बात, आई जी पता है कहाँ गई, ये रही, जी पता है ये रही, सब कुछ पता है मुझे, बस वैल्यू रखनी है, आंसर छापना है, कमेंट करना है आपको। समझ ली बात? उम्मीद है सभी लोग करेंगे इतना काम, बहुत इंपॉर्टेंट सेशन था ये। अब एक और बात बचती है कि मैं बताऊं या ना बताऊं, चलिए बता देते हैं, थोड़ी बहुत कोशिश करते हैं आपके साथ। हटा दें इतना, सॉल्व करके आंसर जरूर कमेंट करिएगा। किसकी वैल्यू? एस की वैल्यू। इसके बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं, वो मैं आपको असाइनमेंट में ही दे पाऊंगा, अभी सारे डिस्कस नहीं कर सकते हम लोग। एक और बात मैं प्लान कर रहा था, कुछ बताऊंगा, टेलीग्राम पे एक क्विज करने वाला हूं मैं बहुत जल्दी, तो जो लोग भी क्विज में इंटरेस्टेड हों, क्विज मतलब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे, क्विज होगी टाइम के साथ, टाइम बाउंड लिमिट होगी, आपको फटाफट करने होंगे उसी समय, मैं भी आपके साथ लाइव रहूँगा उस टाइम पर। तो अगर कोई भी इंटरेस्टेड हो ऐसा करने में, तो अगर मेजॉरिटी ऐसा कहेगी तो करेंगे, अदरवाइज नहीं करेंगे। और बहुत बेनिफिशियल रहती हैं ये चीज़ें। चलिए अब मैं क्या बोल रहा था, एक और घाटा था, किस बात का जो कन्वर्जन मैं कर रहा था उसमें देखिए, ये एक रजिस्टर था आर, मान लिया इसमें करंट अभी कितनी है, आई है, और मुझे इसको मेजर करना था करंट को। बहुत ध्यान से सुनना, बहुत ज्यादा केयरफुल, सब छोड़ दो, सिर्फ नजर यहां पे। इसमें करंट कितनी है, आई है, मैंने बोला रजिस्टर आर था। मैंने इस करंट को मेजर करने के लिए क्या किया, इसके साथ एक सीरीज में एक Galvenometer लगाया, और उस Galvenometer की खुद की रेजिस्टेंस कितनी है, जी है। अब मेरी बात सुनना, क्या इस ब्रांच में टोटल रेजिस्टेंस बढ़ गई है? क्या इस ब्रांच में टोटल रेजिस्टेंस बढ़ गई है? हाँ या ना में जवाब दीजिएगा। पहले कितनी रेजिस्टेंस हुआ करती थी इस ब्रांच में? आर हुआ करती थी। क्या अब इस ब्रांच की रेजिस्टेंस are से बढ़कर आर प्लस जी हो गई है? पहले यहां पर रेजिस्टेंस कितनी हुआ करती थी इसकी? आर हुआ करती थी। अब कितनी हो गई है? यहां लिख देते हैं आर प्लस जी हो गई है। और जैसे ही मुझे ऐसा दिखाई दिया तो मैं एक बात समझ गया कि जब ब्रांच में रेजिस्टेंस बढ़ गई टोटल, तो क्या ब्रांच में आने वाली करंट घट गई? अरे घटेगी कि नहीं घटेगी, बहुत बड़ी बात नहीं बोली मैंने, बहुत छोटी बात बोली है। क्या इस ब्रांच में आने वाली करंट घट गई? और मैं मेजर करना चाहता था करंट को जो मैंने खुद घटा दी, तो क्या एरर आ गई मेरी मेजरमेंट में? सुनी लाइन, जिसने सुन ली हो वो जरूर बोलेगा सर समझ गए हम, कुछ कुछ समझे हैं। क्या बोला? पहले रेजिस्टेंस आर हुआ करती थी, करंट मान लिया इसमें कितनी आ रही थी, 10 एम्पियर की आ रही थी, मान लिया 10 एम्पियर की आ रही थी इस रजिस्टर में करंट। जैसे ही मैंने उस करंट को मेजर करने के लिए Galvenometer अटैच किया या कोई भी इंस्ट्रूमेंट अटैच किया, तो अटैच करते ही उस इंस्ट्रूमेंट की भी तो रेजिस्टेंस है, वो कितनी है, जी है, उसकी कॉइल की रेजिस्टेंस जी है। ब्रांच की टोटल रेजिस्टेंस अब कितनी हो गई, R plus G, they are connected in series. Branch की टोटल रेजिस्टेंस कितनी हो गई, आर प्लस जी। ऐसा करते ही, ऐसा करते ही क्या हुआ, क्या रेजिस्टेंस बढ़ी तो करंट कम हो गई। जिस करंट को मैं मेजर करने आ रहा था वही करंट मैंने कम कर दी। जिस डाल को काट रहे हैं, क्या कर, क्या कहते हैं, ऐसा कुछ कहते हैं, क्या कहते हैं, ऐसी कुछ कहावत है एक, जिस पे बैठे उसी को काट डाला है, ऐसा ही कुछ कहते हैं ना। जो करने गए थे वो उसका, उसी का नुकसान कर दिया है आपने, तो आपने नुकसान कर दिया, यानी कि क्या आ गई है, एरर आ गई है। अब एरर आ गई है, अब यहां पे शुरू होता है मेरा फर्स्ट वाला, जो पिछले लेक्चर मैंने पहली पंचलाइन बोली थी। क्या बोली थी मैंने पंचलाइन? जैसे ही इसके साथ मैं पैरेलल में शंट लगाता हूं, जैसे ही इसके साथ मैं पैरेलल में शंट लगाता हूं, तो एक पंचलाइन याद आनी चाहिए, shunt is very small, this is very small, कोई भी दो रजिस्टर जब पैरेलल में कनेक्टेड होते हैं तो उनकी इक्विवेलेंट जो सबसे छोटा होता है उससे भी छोटी होती है। कुछ सुना? अरे कुछ सुना, पल्ले पड़ी बात, कुछ सिर्फ समझाने के लिए बोल रहा था कि अगर इन दोनों को पैरेलल में कनेक्ट किया तो इस एस की मैं बोलूंगा जो इन दोनों की इक्विवेलेंट होगी वो क्या एस से भी कम होगी, because S बहुत छोटा है तो इससे भी कम आएगी। ये लाइन याद है मुझे, उम्मीद है पूरी याद है, मैं पहले ही बता चुका हूं इस लाइन को। तो अब मेरी बात सुनना, ये आर पहले से लगा था, अब जो जी और एस का इक्विवेलेंट आया, जो जी और एस का इक्विवेलेंट आया वो कितना आएगा वैसे जरा बोल देना, इन दोनों का equivalent product upon sum, G into S upon G plus S. सुना? अरे सुन पाए हैं क्या हुआ है? इसमें एस बहुत छोटा है तो क्या मैं इस एस को इग्नोर कर सकता हूं? प्लस के साइन के साथ क्या कर सकते हैं, एस बहुत छोटा है तो जी में एस छोड़ोगे तो zero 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 point one M one ohm का है तो बहुत छोटा है, इसको हटा दें। इसको हटा देंगे तो जरा देखना क्या बनेगा, G into S upon केवल जी बचा, जी से जी खत्म, लगभग कितनी आ गई, एस के बराबर आ गई। क्या इन दोनों की इक्विवेलेंट, इन दोनों की इक्विवेलेंट वैसे तो एस से भी कम होगी तो हमें पता ही है, लेकिन अगर अप्रोक्सीमेटली देखें तो एस के तो बराबर होगी, और अगर एस के बराबर होगी तो मैंने क्या बोला कि यहां पर इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कितनी रह गई है, अब एस रह गई है, तो अब आर इक्विवेलेंट कितनी हुई, आर प्लस एस। एस कैसी है, बहुत नन्ही है, बहुत नन्ही है तो छोड़ दीजिए। तो क्या इस पूरी ब्रांच की इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस अभी भी आर ही रह गई है, अभी भी आर रह गई, इसका मतलब रेजिस्टेंस नहीं बदली, करंट भी नहीं बदलेगी, तो हमारी मेजरमेंट में एरर भी नहीं आएगी। बहुत बड़ी बात बोल दी मैंने, बहुत बड़ी बात बोल दी, इतनी बड़ी बात बोल दी कि आधे बच्चों के दिमाग खराब हो गए, उन्होंने बंद कर दिया वीडियो, खत्म कर दिया, नमस्ते सर। इतनी बुरी भी नहीं बोली, प्रॉब्लम समझ में आई थी तो अब, अब, अब मैं दोबारा नहीं बोलूंगा, रिपीट करके आपको देखिएगा, इतनी बार नहीं बोलूंगा, बहुत बड़ा हो जाएगा। सुनना, दो वजह थी Galvenometer को Ameter में बदलते टाइम पे Shunt यूज करने की। पहली वजह, हमारा Galvenometer उस करंट को झेल ही नहीं पाता। दूसरी वजह, एरर को मिनिमाइज करने के लिए मैंने Shunt यूज करी। दोनों रीजन मैंने बता दिए हैं। दूसरा वाला बच्चे भूल जाते हैं, पहला वाला तो उनको याद रहता है, और दूसरे वाले से इस लॉजिक से बहुत से क्वेश्चन बनते हैं, चाहे अभी बात करें चाहे NEET में बात करें, बहुत सारे क्वेश्चन इस लाइन से ही उठ के आ जाते हैं। लेकिन ये इतनी छोटी सी लाइन है, पता है कुछ नहीं करना, ये मैंने इतनी कैलकुलेशन कर दी, आपको कुछ नहीं करनी, मैं पहले ही बताया हुआ है।
जब दो रेजिस्टर पैरेलल में कनेक्टेड होते हैं तो उनकी इक्विवेलेंट छोटे वाले से भी कम होती है, छोटे वाले से कम, छोटा खुद इतना छोटा है, point one, point two, point zero zero one, इतने इस रेंज का आता है। आप आंसर देखेंगे पहले क्वेश्चन का तो इसी रेंज का आएगा, वो खुद इतना छोटा है तो उसके बराबर ही आ जाएगी रेजिस्टेंस। तो कोई फर्क नहीं पड़ा टोटल रेजिस्टेंस पे, फर्क नहीं पड़ा तो करंट पे फर्क नहीं पड़ा, एरर नहीं आएगी। That's it from this lecture. I hope आपको क्लियर हुआ होगा। कोशिश करिएगा, एक बार देखिएगा, बाकी बातें बाद में। All the best.